दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल 4th Empire में तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं करोना वाइरस के चलते IPL सीजन 2020 पे कैंसल होने का खत्रा काफी जादा मन रहा है पहले IPL सीजन 2020 को 15 अप्रेल तक पोस्पोन कर दिया गया था लेकिन दोस्तों 15 अप्रेल को भी इसके होने के चांसे काफी जादा कम बता जा रहे हैं दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ BCCI और IPL के अध्यक्स मिस्टर बिर्जे स्पाडल और आट फ्रेंचाइजियों के माले कोई भी नहीं चाहता है कि IPL सीजन 2020 को कैंसल करना पड़े दोस्तों तो ऐसी परिस्तितियों में काफी बड़े बड़े दिगज सामने निकल कर आ रहे हैं और IPL सीजन 2020 के होने ना होने पर बड़े बड़े बयान दे रहे हैं आप लोगों को बताया था कि बैन स्टोक्स ने अपने बड़े बयान में क्या कहा और दोस्तों आज मैं वीडियो लेके आया हूँ जिसमें की रोईस सर्मा ने बड़ा बयान दिया है IPL सीजन 2020 के उपर तो दोस्तों ये वीडियो काफी गाता इंटरेस्टिंग होने वाला है तो प्लीज आप हमारे इस वीडियो को अंते तक जरूर देखिएगा और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो प्लीस हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल पोर्त एमपायर को और साथ में दिये गए बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आप लोगों को मिल पाए इंडियन्स के कप्तान की जिम्मेदारी को बखुवी निवाने के लिए तयार है और वो आई पेल 2020 में खेलना भी चाहते हैं तो मैं आप लोगों को बता दूँँ रोई सर्मा ने अपने बड़े बयान में कहा है कि आई पील सीजन 2020 की ऊपर कुछ भी कह पाना मुश्किल है कि इस बार मुंबई इंडियन्स की टिम काफी अच्छी दिखाई दे रही थी और मुंबई इंडियन्स चार बार आई पेल जीतने के बावजूद पांच में खिताब को अपने नाम कर सकती थी इस सीजन में दोस्तों यह थे को सब जो की आई पेल 2020 पर रोई सर्माने बयां किये थे अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्रीस हमारे इस चैनल फूर्टमपैर को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में दिये गए बैल आइकन को प्रेस कीजिए धन्यवाद दोस्तों हमारे इस वीडियो को देखने के लिए